आज हम जानेंगे विभाजन के भाग दो के बारे में। 1906 में अंग्रेजों द्वारा लगाई गई चिंगारी अब आग बनकर पूरे देश में फैल चुकी थी और ऐसा ही कुछ हुआ जब कैबिनेट मिशन ने Muslim League की बातों को नहीं माना तो उन्होंने 16 अगस्त 1946 को सीधी कार्यवाही यानी डायरेक्ट एक्शन की घोषणा कर दी, जिसकी शुरुआत कलकत्ता के नोआखली से हुई। इस सांप्रदायिक दंगे में हजारों मासूम लोगों की जानें गई, जो Muslim League की हताशा का परिणाम था। अब लीग के सदस्य सत्ता हथियाने का हर संभव कोशिश कर रहे थे, जिससे देश का विभाजन कर एक अलग मुस्लिम राज्य अर्थात pakistan बनाया जा सके। और यह वह समय था जब एक तरफ देश में सांप्रदायिक दंगे हो रहे थे तो दूसरी तरफ जिन्ना ने वायसराय के अंतरिम सरकार में शामिल होने के प्रस्ताव को स्वीकार कर लिया था ताकि सरकार में रहकर कांग्रेस की नीतियों का विरोध किया जा सके। लेकिन अंग्रेजों द्वारा लगाई गई ये आग ऐसे कहां शांत होने वाली थी। इसकी परिणति 14 अगस्त 1947 को Muslim League की मांग को पूरा करते हुए देश के बंटवारे के रूप में सामने आई।